अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Guyton chapter number 36 और इस पार्ट में हमने पढ़ना है Transfusionreactions, यानी कि ब्लड एक बंदे से दूसरे बंदे में ट्रांसफ्यूज़ किया है और जिसमें ट्रांसफ्यूज़ किया था उसकी बॉडी में कोई रिएक्शन हो गया है ब्लड ट्रांसफ्यूज़ करने की वजह से। और most serious of the transfusion reactions is mismatched blood transfusion. Mismatched blood transfusion का मतलब होता है कि गलत ब्लड लग गया है। मिसाल के तौर पे ब्लड ग्रुप ए के अंदर हमने ब्लड ग्रुप बी नहीं लगाना, ठीक है, मगर अगर ब्लड ग्रुप ए के अंदर ब्लड ग्रुप बी लगा दिया, ब्लड ग्रुप ए वाले बंदे को हमने ब्लड ग्रुप बी डोनेट कर दिया है, तो होगा क्या, जैसी B antigen blood group A वाले की बॉडी के अंदर एंटर होगा तो साथ ही ब्लड ग्रुप ए के अंदर जो एंटी बी एंटीबॉडीज हैं वो antigen बी के साथ जाके रिएक्ट कर देंगे, यानी कि antigen antibody रिएक्शन हो जाएगा। डोनर के ब्लड सेल्स के ऊपर रेसिपिएंट की एंटीबॉडीज हमला कर देंगी, antigen antibody रिएक्शन होगा तो क्या होता है आपको पता है ना, antigen antibody रिएक्शन से क्या होता है, एंटीबॉडीज की शेप इस तरह, एक आरबीसी इस पे लग जाएगा, अगला आरबीसी इस पे लग जाएगा, तो वो एक क्लम्प बना देंगे वहां पे। जब भी antigen antibody रिएक्शन होता है तो क्लम्पिंग ऑफ सेल्स होती है, तो वहां पे क्लम्पिंग ऑफ सेल्स होनी शुरू हो जाएगी एक जगह पे। जब क्लम्पिंग ऑफ सेल्स होती है तो वहां पे ब्लड वेसल्स ब्लॉक हो जाती हैं, ठीक हो गया। अब इसकी दो तरह के ये आगे फर्दर रिएक्शंस करके सारी ये मसले मसाइल क्रिएट करेंगे। अब वेसल्स ब्लॉक हो गई हैं तो अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं, जो भी वहाँ पे ब्लॉक ये क्लम्प्ड आरबीसीज है ना, उनके ऊपर डब्ल्यूबीसीज अटैक कर देते हैं। जो क्लम्प्ड आरबीसीज हैं उनके ऊपर डब्ल्यूबीसीज अटैक कर देते हैं और उनकी मेम्ब्रेन को तोड़ना शुरू कर देते हैं और फेगोसाइटोसिस शुरू कर देते हैं क्लम्प्ड आरबीसीज की। जब फेगोसाइटोसिस होती है तो फिर क्या होता है, यानी कि बेसिकली उन्होंने आरबीसीज को तोड़ दिया, और आरबीसीज के तोड़ने को हम कहते हैं हेमोलिसिस, हीमोलाइसिस, ब्लड लाइसिस, ठीक है। तो हेमोलिसिस हो गया, जैसे ही आरबीसी अटैक करेंगे तो हेमोलिसिस हो जाएगा, वो आरबीसी टूट जाएगा, विच इज हेमोलिसिस, ठीक है। यानी कि आरबीसी टूट गया। अब जब आरबीसी टूट गया इसका मतलब आरबीसी का नंबर कम हो जाएगा। आरबीसी का नंबर कम होने को हम क्या कहते हैं, एनीमिया। जब एनीमिया हो जाएगा तो फिर वो आरबीसीज ने जो ऑक्सीजन लेके जा रहे थे टिश्यूज पे, वहां पे ऑक्सीजन नहीं जाएगी तो टिश्यू इस्कीमिया हो जाएगा, ठीक है। दूसरा ये है कि जब आरबीसी टूटता है तो उसके अंदर की हीमोग्लोबिन बाहर आ जाती है। जब हीमोग्लोबिन बाहर आ जाएगी तो हीमोग्लोबिन का लेवल ब्लड में ज़्यादा हो जाएगा, जिसे हम कहते हैं हीमोग्लोबिनीमिया। हीमोग्लोबिन in blood is haemoglobinemia. वहां से वो हीमोग्लोबिन ब्लड में घूमती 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 किडनीज में चली जाएगी। वहां पे क्या होगा, ग्लोमेरुलाई से आगे पास कर जाएगी ट्यूब्यूल्स में और यूरिन में हीमोग्लोबिन आनी शुरू हो जाएगी। तो haemoglobin in urine is haemoglobinuria. Urea is from urine, emia is from blood and urea is from urine. तो हीमोग्लोबिनीमिया इनके ब्लड में ज़्यादा गई, वहां से होता होता किडनी में गई, तो किडनी में जाके जब यूरिन में हीमोग्लोबिन निकलना शुरू हो जाएगी, दैट इज हीमोग्लोबिनूरिया। अब यहाँ पे इतनी ज़्यादा हीमो, बार बार हिमोलिसिस से इतनी ज़्यादा हीमोग्लोबिन प्रोड्यूस होती है कि, और हीमोग्लोबिन जब बहुत ज़्यादा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट से ट्यूब्यूल्स में जाती है तो कुछ तो हीमोग्लोबिन वापस रीअब्जॉर्ब होने की कोशिश करती है, मगर जब बहुत ही ज़्यादा हेमोलिसिस होगा तो इसे तो रीअब्जॉर्ब भी नहीं कर सकेंगे, तो वहाँ पे हीमोग्लोबिन इकट्ठा होना शुरू हो जाती है रीनल ट्यूब्यूल्स के अंदर और रीनल ट्यूब्यूल्स को ब्लॉक करना शुरू कर देती है। ठीक है, और जब रीनल ट्यूब्यूल्स ब्लॉक होंगे तो फिर तो किडनी काम करना बंद कर देगी, यानी कि किडनी फेल हो जाएगी। और ये तो यकदम से हेमोलिसिस ज़्यादा हुआ है तो यकदम से ये सारा हीमोग्लोबिनूरिया हुआ और वहाँ जाके ब्लॉक कर दिए हीमोग्लोबिन ने रीनल ट्यूब्यूल्स को। तो इसे हम कहते हैं एक्यूट रीनल फेलियर। एक्यूट इसके एकदम से होता है, रीनल फेलियर इसके रीनल शट डाउन हो गया, किडनीज ने काम करना बंद कर दिया। तो एक तरफ तो हेमोलिसिस की वजह से एनीमिया हुआ तो वहां से टिश्यू इस्कीमिया हो गया, दूसरी तरफ हीमोग्लोबिनीमिया हुआ, हीमोग्लोबिनूरिया हुआ, which finally resulted into renal tubular blockage and causing renal failure. और हेमोलिसिस क्यों हुआ था? क्योंकि वहां पे सारे आरबीसीज क्लम्प्ड थे, या तो उनकी फिजिकल डिस्टॉर्शन हुई थी, वो उस वजह से टूट गए थे, या फिर डब्ल्यूबीसीज ने अटैक कर दिया था उन पर, इसलिए टूट गए थे, हेमोलिसिस हो गई थी। ठीक है, तो एक तो ये दो चीज़ें हैं, ये फाइनल रिजल्ट्स हैं, किडनी फेलियर और ये टिश्यू इस्कीमिया। दूसरी तरफ हम देखें कि जब भी antigen antibody रिएक्शन होता है तो आपको याद होगा antigen antibody रिएक्शन तो बड़े मसले करता था। आपको याद नहीं antibody किस तरह करती थी? एग्लूटिनेशन, प्रेसिपिटेशन, लाइसिस, सारी चीज़ें करती थी। फिर एंटी एंटीबॉडीज क्या करती हैं, वो कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को भी एक्टिवेट करती थी। दूसरा indirect mechanism of action of antibodies, complement system को एक्टिवेट करती हैं। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम क्या करता है, वहां से वो भी ढेर सारी चीज़ें करता है, लाइसिस करता है लाइटिक कॉम्प्लेक्स से, और कीमोटैक्सिस करता है, इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स रिलीज करता है, टॉक्सिक सब्सटेंसेस रिलीज करता है। तो antigen antibody रिएक्शन से जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस रिलीज होते हैं, वो टॉक्सिक सब्सटेंसेस क्या करते हैं? टॉक्सिक सब्सटेंसेस आपको पता है वो वेजोडाइलेशन करते हैं, बड़ी ज़बरदस्त जनरलाइज्ड वेजोडाइलेशन करते हैं बॉडी में, यानी कि ब्लड वेसल्स डायलेट कर जाएंगी। जब ब्लड वेसल्स डायलेट कर जाएंगी तो ब्लड प्रेशर फॉल कर जाएगा, बीपी फॉल कर जाएगा। जब ब्लड प्रेशर फॉल कर जाएगा तो फिर it's a circulatory shock, this is known as circulatory shock. Circulatory shock का मतलब है बंदा फेंट होना शुरू हो जाएगा, बीपी एकदम से बहुत लो हो जाएगा। ठीक है, तो इट्स अ बिग प्रॉब्लम। और इंटरेस्टिंगली यही जो ब्लड है वो उसने आगे किडनी को भी सप्लाई करना है।
तो किडनी में तो पहले ये रीनल ट्यूबुलर ब्लॉकेज की वजह से मसला था, ऊपर से सर्कुलेटरी शॉक की वजह से भी किडनीज में मसला आ गया है, क्योंकि ब्लड ब्लड सप्लाई नहीं जा रही किडनी को, ठीक है। तो किडनी रीनल ट्यूबुलर ब्लॉकेज से भी रीनल शटडाउन हो रहा है, और यहाँ से किडनी में वैसे ही ब्लड नहीं आ रहा तो रीनल फेलियर भी हो रहा है, ठीक है। और तीसरा इंटरेस्टिंग पॉइंट, यही टॉक्सिक सब्सटेंसेस जो जनरलाइज वेजोडाइलेशन करा के सर्कुलेटरी शॉक कर रहे थे, यही टॉक्सिक सब्सटेंसेस बाकी वेसल्स को तो डायलेट करते हैं, मगर किडनीज की वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देते हैं जाके, यही टॉक्सिक सब्सटेंसेस। तो रीनल वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन भी हो जाएगी। तो रीनल वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन होती है तो लो जी, पहले यहाँ से ट्यूब्यूल्स ब्लॉक हो रही हैं, फिर ब्लड सर्कुलेटरी शॉक की वजह से नहीं आ रहा, और जो रही सही कसर थी वो रीनल वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन ने निकाल दी, क्योंकि टॉक्सिक सब्सटेंसेस किडनी में जाके वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देते थे। तो अगर सवाल आए कि किडनी Transfusion reactions किडनी को क्या करेंगे, तो आपने तीनों मैकेनिज्म लिखने हैं, ब्लॉकेज वाला भी, सर्कुलेटरी शॉक वाला भी और वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन वाला भी, ठीक है। और जनरली अगर आपसे सवाल पूछते हैं कि Transfusion reaction में क्या क्या होगा, तो आप कहें जी हेमोलिसिस होगा, उसको से टिश्यू इस्कीमिया होगा, हेमोलिसिस होगा जिसकी वजह से हीमोग्लोबिनीमिया, हीमोग्लोबिन्यूरिया, रीनल ट्यूबुलर ब्लॉकेज होगा। और जी antigen antibody रिएक्शन होता है जिसकी वजह से टॉक्सिक सब्सटेंसेस रिलीज होते हैं जो कि सर्कुलेटरी शॉक करते हैं और रीनल फेलियर करते हैं, और वही टॉक्सिक सब्सटेंसेस रीनल वेजोकंस्ट्रिक्शन भी कर देते हैं, ठीक है। तो डिपेंड्स कि आपको सवाल किस तरह आता है। अच्छा, ये जो antigen antibody रिएक्शन में ज़्यादा कौन सी एंटीबॉडीज का रोल है, कौन सी antibody ज़्यादा इन्वॉल्व है, आईजीएम या आईजीजी? आईजीएम। आईजीएम को इसलिए हम हीमोलाइसिन भी कहते हैं, क्योंकि ये हैं एंटीबॉडीज फॉर लाइसिस, ये लाइसिस तोड़ती हैं, ठीक है। तो ये थे आपके Transfusion reactions.